पेमस रेपर और सिंगर हनी सिंग को जान से माने की धमकी मिली है। की हत्या की साज इश्रची थी। दिली पुलिस के मताबिक हरदेश सिंग और हनी सिंग के मैनेजर रोहित छाबडा के फोन पर धमकी भरा कॉल आया। यानि कि अब राद एक धमकी के तहट मामला दर्च कर लिया है। और इसके साथ ही जांच की जा रही है। हनी सिंग ने मीडिया से बात्चित में कहा कि मुझे और मेरे स्टाफ को गोल्री बराड के नाम पर धमकी भरी कॉल आई है। हनी सिंग ने दिल्ली पुलिस कमिशनर से सुरक्षर देने की मांग भी की है। हनी सिंग ने साथ ही कहा कि मुझे जिंदकी में पहली बार धमकी मिली है और मैं दड़ा हुआ हूँ। हमें कुछ वाइस नोट्स भी मिले हमें ये धमके अंतराश्ट्रे फोन नम्बरों से मिली है। हनी सिंग क्या हुआ है क्या धमकी मिली है। मेरे को मेरे स्टाफ को कॉल आई है। क्या करें गोल्डी बराड के नाम से उनों बोल रहे हैं। और बाकी मैंने रिक्वेस्ट करिए सिपी साब को कि मेरे सिक्यरिटी दे और उनसको इंड़िए कराए। कर रहे हैं। हनी क्या धमकी मिली है। या क्या थान पार टो खाए। कुछ बढ़ने को कि इंड़िए उन्वेस्ट पैसों की डिमांज दिए या क्या है। मैं सब कुछ करके आप पर जंडी जो तो अगरे हुए। कभ आया। हनी सिंग आपको फिलाल डर लग रहा है क्योंकि इससे पहले कुछ और सिंगर्स को भी ऐसे धंकी मिली है मेरे साथ ने पहली बार हुए जिंदिगी में लोगों ने बहुत प्यार दिया हमेशा और पहली बार ऐसा कुछ थ्रेट आया है और बहुत दराओं से अपनी सिक्यूर्टी के लिए पुलिस और प्रिशाशन से क्या डिमांड कर रहे हैं आप कर आया आपको कौन कितने बजे को लगा है इंडियन नंबर से विदेशी नंबर से वाइस नोट भी आई है कुछ वाइस नोट से आए और प्राउस आई है तो